ज्योतिष् क्या है? ज्योतिष का मतलब होता है कि भविष्य को देखना। ज्योतिष एक विज्ञान है। ऐसा नहीं है कभी ये विकसित नहीं हुआ कि सभ्यता में ये बहुत अपनी चरम सीमा पर था, लेकिन वो सभ्यता के नष्ट होने पर इसके अब कुछ ही सूत्र लोगों के हाथ में है, जो अब उस ज्योतिष के सहारे भविष्य को टटोलने की कोशिश की जा रही है। जैसे मैंने कहा कि ज्योतिष एक भविष्य है, भविष्य की घोषणा। जब विज्ञान भविष्य की घोषणा करने लग जाएगा तो उस दिन विज्ञान नहीं रहेगा वो, उस दिन वो ज्योतिष विज्ञान ही हो जाएगा। जब मनुष्य जन्म लेता है तो उस समय, उस क्षण जो भी ग्रह नक्षत्र होते हैं उसके अनुसार इस ज्योतिष की गणना की जाती है। अभी जन्म भी दो प्रकार के होते हैं, ऐसे नहीं कि एक प्रकार के होता है। जन्म जिस समय माँ के गर्भ में, माँ के गर्भ में जब बीज का स्थानांतरण होता है उस समय का क्षण, और जब वो इस संसार में आता है उस समय का क्षण मिलकर ही मनुष्य के जीवन के बारे में जो भी कुछ की डेस्टिनी होती है वो ग्रह नक्षत्रों के आधार पर निर्धारित हो जाती है। अब जैसे क्वेश्चन उठता है कि कोई भी मनुष्य अगर कोई भी जीव अगर एक साथ जन्म लेता है तो उनकी डेस्टिनी तो अलग अलग होती है। कोई अमीर बनता है, कोई गरीब बनता है, बल्कि ग्रह नक्षत्र उस समय एक ही थे। लेकिन ऐसा क्यों होता है? कोई जल्दी मर जाता है, कोई अपाहिज होता है। तो इसका यह है कि मैंने पहले ही बोल दिया है कि दो तरह का जन्म होता है। एक तरह तो जब मनुष्य संसार में आता है, दूसरा जन्म वो गर्भ में होता है, गर्भ में उनका जीवन स्टार्ट होता है जब का। तो उस दोनों की चीज़ को देखा जाता है। और देखो, कोई भी चीज़ एक जैसी नहीं होती, कोई भी एक, हाँ हाँ ये है कि अगर किसी को दोनों जन्म एक जैसे हों, मैं जन्म के समय समय वही हो और संसार में आते समय का वही हो, तो गर्भ के समय और संसार में आते समय एक जैसे हैं तो उनमें कुछ अभिन्नता हो सकती है। मतलब कुछ उनमें है, जैसे एक को जुकाम लगी तो नेचुरल बात है दूसरे को जुकाम लगेगी। उनकी बुद्धिमत्ता एक जैसी हो सकती है, उनकी मतलब हर चीज़ उसकी परिस्थितियाँ भी उनकी एक जैसी मिल सकती है, मतलब काफ़ी चीज़ें उसकी शरीर की बनावट एक जैसी हो सकती है, चेहरा एक जैसा हो सकता है, ये चीज़ हो सकती है। लेकिन उनमें लेकिन प्रकृति का एक नियम है कि कोई भी चीज़ हो, कोई भी चीज़ हो, कोई भी एक जैसी रिपीट नहीं होती।
हर, चाहे उनका गर्भ का समय एक हो, चाहे वो जन्म का समय एक हो, लेकिन उनके जो हाथों की रेखा मिलेगी, इन अंगूठों की जो रेखा मिलेगी वो भिन्न मिलेगी। तो ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ रिपीट होती हो या कोई भी चीज़ किसी कार्बन कॉपी हो, ऐसा ऐसा नहीं होता। परमात्मा बहुत विलक्षण है और इस इस परमात्मा ने हर चीज़ को एक विलक्षणता दी है, हर एक चीज़ विलक्षण है। ऐसा नहीं कि कोई भी उसकी कार्बन कॉपी होनी हो। तो कारण ये है। और जैसे मैंने बताया कि विज्ञान जिस दिन भविष्य घोषणा कर देगी उस दिन समझ लो वो ज्योतिष विज्ञान ही हो गया। तो अभी क्या है कि विज्ञान उस भविष्य को टटोलने की कोशिश कर रहा है, धीरे धीरे पहुँच पता लगा। पहले तो ये कहता था कि अब जैसे अब उदाहरण देता हूँ मैं, जैसे आपको एक बीज होता है, चाहे आम का गुठली हो या फिर निम्बोली हो, नीम का बीज हो, उन सब में एक बिल्ट इन प्रोग्राम होता है। सबको पता है कि वो बड़े होकर वृक्ष बनना है, क्योंकि उनमें एक वो चीज़ होती है जो बीज में है ना, वो सारी चीज़ बिल्ट इन होती है। ऐसे ही जो मानव जीव उत्पत्ति होती है उसमें भी सब कुछ होता है, कहाँ हाथ, कैसा हाथ निकला है, कैसा उसका वो होता है। जी आजकल ये विज्ञान भी आजकल खोज करने लग गए कि बीज को देखकर ये पता लग, लगने लग गए कि ये आदमी अब ऐसा होगा। तो ये विज्ञान उस तरफ बढ़ रहा है धीरे धीरे। तो ये बिल्ट इन प्रोग्राम होता है, ऐसे जैसे मनुष्य के बीज में भी ऐसा ही होता है। तो तो ये जो भविष्य को देखना है, यही है ज्योतिष। ज्योतिष अब वो कुंडली के आधार को, आधार पर जो ग्रह नक्षत्र उस समय हो, जिस समय वो पैदा हुआ था उसके आधार पर एक पहलू है। दूसरा जो गर्भधारण का का जो समय है वो तो इसका पता पता लगाने का भी ऐसा कोई साधन उपलब्ध हुआ नहीं है, ठीक है। लेकिन जो दूसरा जन्म होता है, जो संसार में जब आदमी आता है, जब उस समय उसका ग्रह नक्षत्र होता है, उसके आधार पर जो कुंडली देखी जाती है, जो भी होता है प्रभाव होता है, उसी को, उसी के आधार पर, पर हम उसके भविष्य की टटोलने की कोशिश करते हैं कि इसका भविष्य ऐसा होगा। और ये टटोलना कोई बुरी बात नहीं है, ये टटोलना बहुत अच्छी है। ये आदमी की डेस्टिनी निर्धारित कर देते हैं कि यह आदमी का बिल्ट इन प्रोग्राम ऐसा है, इसका भविष्य ऐसा हो सकता है। और ये हमें बहुत मजबूती चीज़ प्रदान करती है ताकि हम उस भविष्य, उस चीज़ के लिए हम, उस चीज़ के लिए हम तैयार रहें। मतलब एक कहते हैं तथाता का भाव, जो स्वीकार भाव, वो उस चीज़ के लिए हमें कहते हैं भाई ग्रह नक्षत्रों के चाले से कोई हादसा हो जाता है तो हमने कह देते हैं कि भाई ये तो होनी थी, ऐसा होना है, ग्रह नक्षत्र ऐसे चल रहे हैं, ये तो होनी थी। तो वही चीज़ें हैं। तो ये जो ज्योतिषी जो है डेस्टिनी जो दिखाती है ग्रह नक्षत्र आप देखते हैं, वो हमें एक एक्सेप्टेंस के आधार के ऊपर ले जाती है, एक स्वीकार भाव को हमारे अंदर उत्पन्न कर देती है कि भाई ऐसी हमारी डेस्टिनी है।
अब कई क्वेश्चन आ जाते हैं कि देखो यार ये जो मनुष्य की कुंडली कांडली है, ये मतलब जन्म है, मनुष्य का इन ग्रह नक्षत्रों से क्या मतलब है, क्या तात्पर्य होता है? बहुत तात्पर्य होता है। मनुष्य जब देखो, जब सूरज होता है, सूर्य होता है, सूरज में जब कोई भी घटना घटती है तो ऐसा होता है कि ग्यारह, हर ग्यारह वर्ष में सूर्य पर एक आणविक विस्फोट होता है, जिसकी ऊर्जा उत्पन्न होती है, चलती है। और उसी ग्यारह वर्षों में ये हमारे इस धरती के ऊपर भी उसका प्रभाव देखने को मिलता है। जैसे महामारी हुई, लड़ाई, युद्ध हुए, ये सब सूर्य के, सूर्य पर होने वाले घटनाक्रम का ही एक प्रक्षेपण है। अब जैसे चंद्रमा होता है, पूर्णिमा का चाँद निकलता है और देखो उस समुद्र में कितना तूफान आता है, कि वो चंद्रमा होता है जल तत्व राशि है, तो वो क्या है कि समुद्र के जो जवर उठता है वो किसकी तरफ, पूर्ण चाँद की तरफ आकर्षित होता है। चाँद जिस तरफ चाँद होगा उसी तरफ वो जवर उठता है, पानी को आकर्षित करता है। तो ये है कि जो इससे ये एक वैज्ञानिक सिद्ध है कि मतलब ये है कि नक्षत्रों वो जो ग्रहों का है, चंद्रमा का है, सूर्य का है, प्रभाव मतलब इस पर पृथ्वी पर पड़ता है और बहुत हद तक मनुष्य का प्रभाव पड़ता है, मनुष्य जीवन में पड़ता है। जैसे पूर्णिमा का जैसे चाँद निकलता है तो उस टाइम ज़्यादा लोग पागल होते हैं, ठीक, ये वैज्ञानिक सिद्ध बता रहा हूँ। तो आदमी ज़्यादा चंचल हो जाता है, अमावस्या का टाइम कम होता है। तो ये चीज़ें हैं कि हर ग्रह नक्षत्र का प्रभाव उस पर होता है। जैसे किसी के जन्म नक्षत्र में मंगल के प्रभाव को देखेंगे, भाई इसके जन्म नक्षत्र में मंगल का ज़्यादा प्रभाव है, तो वो देखना उसकी बहुत लोगों लोगों की कुंडलियाँ देखी गई है, उसमें देखा गया है कि मंगल वो जो अधिकतर वो सेना में जनरल मतलब बड़े बड़े पद पर जाते हैं, मंगल प्रभाव कर जाते हैं सेना वेना में। तो हर एक नक्षत्र की वो चीज़ें होती है जिसका प्रभाव मनुष्य पर पड़ता है, उसका कारण वो विकसित होते है, एक डेस्टिनी निर्धारित हो जाती है। हर ग्रह के अलग अलग कारक, हर नक्षत्र के अलग अलग कारक हैं, उसका शुभ अशुभ चीज़ होती है और उसी समय अब गणना कर लगा लेते हैं भविष्य का, एक भविष्य टटोलने की कोशिश की जा रही है कि ऐसी इसकी डेस्टिनी है। बट परफेक्ट कोई चीज़ तो मिली नहीं अभी तक, अभी मिली नहीं, क्यों नहीं, हमारी इतनी विकसित हुआ नहीं, किसी समय में हुआ होगा विकसित, लेकिन अभी ऐसा हुआ नहीं है। लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि आने वाले भविष्य में ऐसा कुछ हो जाएगा कि जो विज्ञान है वो आने वाले टाइम में ज्योतिष विज्ञान हो जाएगा, कि भविष्य उसका अब जैसे कोई है, अब हमें भूतकाल है, भाई कोई भूतकाल है तभी तो वर्तमान काल है, मतलब और तभी उससे भविष्य काल होगा। लेकिन ये है कि हमारा अज्ञानता का हम भविष्य काल को नहीं दे सकते, लेकिन भूतकाल है। जैसे ट्रैक टाइम में जाते हैं, ट्रैक टाइम में कोई जाते हैं या जाति समणी जिसको बोलते हैं, पीछे की याददाश्त में जाना, तो उस समय अगर उसको ले जाया जाता है तो उस जैसा ही हो जाता है। ऐसे ही अगर हम भविष्य को देखना स्टार्ट कर देंगे, जिस टाइम विज्ञान इतना विकसित हो जाएगा कि हम भविष्य में जा सकते हैं। देखो एक टाइम ट्रेवल भी बहुत आपने सुना होगा, उसमें लोग भविष्य में भी चले जाते हैं किसी किसी ऐसी दशा में। तो वो चीज़ है, भूत भी है, भूत भी था, वर्तमान भी है और भविष्य भी है। ये सब हाँ ये चीज़ हमारे पास इतना साधन नहीं है, विकसित नहीं हुआ कि हम इन चीज़ों में अभी जा सके, इस चीज़ का ठोस प्रमाण दे सके। लेकिन आने वाले भविष्य में विज्ञान इतनी तरक्की कर लेगा कि वो जो ज्योतिष गणना है जो हो रही है, इस चीज़ को बिल्कुल सही सिद्ध कर देगा। कि आजकल हम क्योंकि विज्ञान पर ज़्यादा भरोसा करते हैं तो आने वाले टाइम में विज्ञान इतना विकसित हो जाएगा, ज्योतिष जो गणना है ये बिल्कुल ही सच्चे साबित हो जाएंगी। ठीक है, ये एक डेस्टिनी एक होगी एक ना एक दिन। ठीक, आज भविष्य में जैसे मैंने बताया, मैंने जैसे बीज का पता लगा, देख कर पता बता देते हैं कि विज्ञान के आने वाले भविष्य में ये इस शरीर का होगा ये। तो ऐसे ही धीरे धीरे प्रोग्रेस होगी तो ये ग्रह नक्षत्रों के आधार के ऊपर सब कुछ पता लग जाएगा। और वैसे आजकल काफ़ी, ये तो पहले से ही है, ये तो ज्योतिष विज्ञान तो पहले से ही है, लेकिन बीच में कुछ सभ्यता नष्ट होने के कारण ऐसा हो गया, लेकिन आने वाले भविष्य में होगा ये। ठीक है, मानव विकास हो रहा है, बुद्धि के विकास हो रहा है और हर तरह के लोग हैं। ठीक है, तो हर की हर आदमी की डेस्टिनी है, जब ज्योतिष में जो घुस रहेगा, ज्योतिष में जाएगा तो और जैसे विज्ञान विकसित विकास होगा तो वो एक एक दूसरे को में आपस में मिल जाएंगे वो एक ना एक दिन टाइम ऐसा ज़रूर आएगा। तो मैं तो यही कहना था कि ज्योतिष एक विज्ञान है ना, ये बहुत पुराना है। ठीक है, और इसको मानने वाले बहुत हैं। ठीक है, लेकिन ये है कि अभी इसको लोग, बहुत से लोग इसको निरर्थक समझे हैं, समझते हैं, लेकिन आने वाले भविष्य में ये चीज़ निरर्थक नहीं होगी, ये बिल्कुल सार्थक होगी। ठीक है, और ज्योतिष एक बहुत मानव जीवन के लिए बहुत वरदान है और इसका अगर उपयोग करें तो अपने जीवन को सार्थक कर सकते हैं। बस इतना ही कहना था मेरा। धन्यवाद।